सबी पत्रकार बंदूओं को नमश्कार अडानी के भेस्टाचार को उजागर करने की सजा मुझे छे महीने जेल के रूप में मिली और आपको याद होगा कि देश की संसग में मैंने नारा लगाया था प्रदानमंत्री जी के सामने कि मोदी अडानी भाई भाई देश बेज के खाई मलाई क्योंकि 18 महीने पहले हिंडनबर्ग की एक रिपोर्ट आई जिससे पूरा देश और पूरी दुनिया अचम भित रह गए वो रिपोर्ट क्या कह रही थी वो रिपोर्ट ये कह रही थी कि दुनिया के तमांग घोटाले बाजों को इकठा करके भारत से मनी लॉंडरिंग करके अडानी ने हजारों करोर रुपए मौरिसेस में फरजी कमपनिया बनाके चैन चूंग लिंग नासीर अली इन लोगों के माध्यम से फरजी कमपनिया बनाके हजारों करोर रुपए लगाया और उन्ही कमपनियों के जरिये गौतम अडानी का भाई विनोध अडानी भारत में सेयर बाजार को बढ़ाने के लिए अपने कमपनियों के सेयर को बढ़ाने के लिए अपने कमपनियों के सेयर को ओवर वैल्यू करने के लिए यानि वास्तविक वैल्यू सेयर की उतनी नहीं है उसमें फरजी कमपनिया बनाके विदेशों से पैसा लगाया गया और सेर के अदाम बढ़ाया गया वास्तविक अदाम सेर का उतने नहीं है लेकिन बाहर से फर्जी कमपनिया बना के विनोध अडानी के माध्यम से हजारों करून रुपए हिंदुस्तान में अडानी की कमपनी में लगाया गया उसके सेयर का दाम बढ़ाया गया और जब हिंदुस्तान के छोटे मी वेसर आम आदमी मिडल क्लास के लोग उस सेयर को बढ़े दामों पे खरीते हैं तो कुछ दिन बाद वो सेयर की वैलू जब घड़ती है तो उनका पैसा डूप जाता है और याद रखेगा न्यू पेंसन स्कीम देश के लाखों करमचारियों की पेंसन MPS उसका पैसा भी सेयर मार्केट में लगता है LIC का पैसा भी सेयर मार्केट में लगता है और अगर वहां ये घपला और घुटाला हो रहा है तो अडानी का पैसा नहीं डूब रहा है इस देश के आम आदमी का पैसा डूब रहा है ये सरल भासा में हमें समझना चाहिए ये अडानी का पैसा नहीं डूब रहा है उसने तो भस्तचार कर रखा है यह देश के लाखों करोनों लोगों का गाड़ी कमाई का पैसा जो सेर बाजार में वो लोग लगाते हैं वो पैसा डूब रहा है और कितना डूबा आप कर्पना कर सकते हैं अगर मैं इस प्रेस कॉंफरेंस में कहूं तो जीरों लगाते लगाते आप ठक जाएगे जब हिंडन बर्ग की रिपोर्ट का खुलासा हुआ तो आठ लाख पचास हजार करोड रुपए हिंदुस्तान के लोगों के डूब गए सेया मार्केट में आठ लाख पचास हजार करोड रुपए मैंने तब मांग की थी बहुत जोर सोर से कि जेपीसी बनाओ जेपीसी बनाओ पूरे मामले की जाच कराओ सचाई तक जाओ इस देश के लोगों का पैसा डूब रहा है अडानी ने फरजी कमपनिया वीदेशों में बना के अपनी कमपनियों के सेर बढ़ाएं हैं उसके दाम बढ़ाएं हैं पैसा गलट धंक से लगाया गया खुले आम ये मनी लॉंडरिंग का मामला है ब्रस्टाचार का मामला है एक आवाद नहीं सुनी गई मेंगी मोदी जी ने क्या किया मोदी जी ने कா इसको पकड़के जेल में डालो उठाके मुझे जेल में डाल दिया गया छे महींने में जेल में डाल जुर्म यही था मैं फिर दोर आ रहा हूँ वो नारा संसद में मोदी अडानी भाई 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 देश बेच के खाई मलाई और आज क्या खुलासा हुआ है मानी सर्वोच्चिन अईले में मामला गया मानी सर्वोच्चिन अईले ने कहा इस पूरे प्रक्रणों की जाँच सेवी करेगा सेवी इस पूरे प्रक्रणों की जाँच करेगा सेवी ने अपनी जाँच सुरू की सेवी ने अपनी रिपोर्ट दाखिल की और 2023 के मई महीने में जो रिपोर्ट सेवी ने सुप्रिम कोर्ट में दाखिल की वो बड़ी हास्यास्पद है आज सुनेंगे तो आपको मजाक लगेगा सेवी सुप्रिम कोर्ट में कह रहा है कि हम ऐसे जुड़े तेरा मामलों की जाथ कर रहे हैं और ये कर रहे है Vocês बाद में कह रहे हैं हमें पता नहीं है कि कहां तक ये जायेी ये एक दिसाहीन जाथ है हुजूर कुछ गर्वड़ी तो हुई है लेकिन हम बता नहीं सकते गर्वड़ी किसने की है क्या करिये सीवी सुप्रिम कोर्ट में हुजूर कुछ गर्वड़ी तो हुई है किसने गर्वड़ी की है क्या गर्वड़ी की है ये हम बता नहीं सकते और ये जाच दिसाहीन है, अंतिहीन है, किस ओर जाएगी, कब तक चलेगी, यह हमें पता नहीं तो क्यूं बोला सेवी ने यह? सेवी अध्यक्ष ने क्यूं बोला यह? इसका खुलासा कल हिंडन बर्क की नई रिपोर्ट में हुआ है और वो क्या कहती है ने रिपोर्ट कि सेवी की अध्यक्ष, माधवी पुरी बुच और उनके पती धवल बुच ने लगभग 10 मिलियन डॉलर उनी फर्जी कमपनियों में लगाए हैं, उनी फंड्स में लगाए हैं जिसकी इनको जाज करनी थी यानि जिस ब्रस्टा चार के मामले की जाज सेवी अध्यक्ष को करनी थी वही पर इनका पैसा लगा हुआ है, वही पर इनका इन्वेस्मेंट हुआ हुआ है, लगभग 10 मिलियन डॉलर और ये एक विसल ब्लोवर के माध्यम से इस बात का खुलासा हुआ हुआ है, आप मुझे बताइए, जिन कमपनियों के, जिन के ब्रस्टा चार के, जिन मामलों की जाज स्वयम सेवी को करनी थी, अगर सुप्रिम कोर्ट ने कहा, आप जाज करेंगे इसकी, तो माध्वी आया कि हुजूर मैं जाच नहीं कर सकती क्योंकि हमारा मामला, हमारा पैसा तो और हमारे पती का पैसा तो खुदी इन फंड्स के उपर लगा हुआ है, जिसको बिनोदाडानी मेलेज करता है, जिसके जड़िये हिंदुस्तान के आम आदमी को लूटा जाता है, जिसके आठ लाख पचास अजार करोर रुपए सेयर बाजार में अठारा महीने पहले इस देश की जंता के दूबे थे भूलियेगा नहीं और तब मैंने चिला चिला के कहाता कि यह बहुत बड़ा भरस्टाचार है जेपीसी से इसकी जांच कराओ और तब मेरी एक नहीं सुनी लिए बड़के उल्टा मोधी जी ने उठा के हमको जेल में भेज़ दिया तो मैं भारत के प्रधान मंत्री से पूछना चाहता हूँ आप भरस्टाचार पर बड़ी बड़ी बाते करते हैं भरस्टाचार को खतम करने की गारंटी देते हैं भरस्टाचारियों को जेल में भेजने की गारंटी देते हैं और आपने एक तेलंगाना की सभा में कहा था अडानी कांग्रेस को टेंपू में भर भर के रुपिया पहुचा रहा है आप देश के प्रधान मंत्री होके इतना बड़ा आरोप लगाते हैं और जैसे ही आपके सपत गरान समारोप होती है भारत के सेना के सरवोच चपत पे बैठे हुए लोग पीछे बढ़ते हैं अडानी आगे बढ़ता है ये आपकी असलियत है प्रधान मंत्री जी इसलिए आडानी का घोटाला ये आडानी का घोटाला नहीं है ये भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का घोटाला है ये भारती जन्ता पार्टी का घोटाला है जिसने पूरा देश अपने दोस्त के हवाले कर दिया हिंदुस्तान के एरपोर्ट की जमीन हिंदुस्तान के सारे लगबग सारे अरपोर्ट एक एक करके अडानी को दिये जा रहे है रेल अडानी को सेल अडानी को कोईला की ख़दान अडानी को गैस अडानी को पानी की पानी अडानी को बिजली अडानी को सड़क अडानी को सीपोट अडानी को सब कुछ आप एक व्यक्ति के नाम निलाम कर दें जाना है और आपने प्रभु स्री राम को भी नहीं बक्सा भग्मान श्री राम की नगरी को भी आपने नहीं बक्सा जो जमीन भारतिय सेना के लिए अरक्षित थी तेरा हजार एकल जमीन आपने उठा के अपने दोस्त अडानी को दे दिया आयोध्या में प्रभु स्री राम की नगरी में आप ना राम के हैं ना आम के हैं ना किसी काम के हैं प्रधान मंत्री जी आपका एक ही मकसद है अपने दोस्त के नाम पूरे देश को निलाम करना और इसलिए अब यह जो मामला सामने आया है सेवी अध्यक्ष की सारी जाँच बेबुनियाद है निराधार है और अडानी के किसी भी मामले की जाँच में दी गए उसकी कही गई बात और रिपोर्ट का कोई मतलब नहीं है जो सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने दाफिल किया है मानी सरवोच चने आयले को इसका संग्यान लेना चाहिए क्योंकि तथ चुपाए गए सच्चा ही चुपाए गई सुप्रीम कोर्ट से सरकार ने छूट बोला सुप्रीम कोर्ट में अब नए खुलासे के बाद उसका संग्यान लेना चाहिए नमबर एक और नमबर दो ये सारे घोताले ये आठ लाख पचास हजार करोड रुपए हिंदुस्तान के लोगों का जो दूबा है इसके लिए कोई और नहीं भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी जिम्मेदार है जब तक वो पद पर रहेंगे तब तक अडानी के मामलों की जाच नहीं हो सकती अडानी के भ्रस्टचार की जाच नहीं हो सकती प्रधान मंत्री में जड़ासी भी ने तिकता है तो उनको अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए उनको देश का प्रधान मंत्री बने रहने का हग नहीं है प्रधान मंत्री स्टीफा दे जेपी सी बनाई जाय तब इसकी जाच हो सकती है जो हमारी पहले दिन से डिमांड रही है तो नई रुपोर्ट में एक पहले तो बात आई थी इनके एक स्राफ करके हैं वो समदी है सेवी के अधिकारी दूसरा मामला आया सेवी का द्रच खुदी फंड में पैसे लगाए हुए है तो इसलिए मुझे इतनी बात कहनी थी कि ये कतई मत समझेगा कि आडानी के घोटाले का इस देश के आहम आदमी से कोई लेना देना नहीं है इस देश के लोगों का लाखों करों रुपे डूबा है और उस प्रस्ताचार में सीधे तोर पे भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी और उनका एक दोस्त जिसका नाम है गौताम अडानी वो शामिल है मुझे इतनी बात कहनी थी आपका कोई प्रस्तन हो तो आप पूछ सकते है उनके कहने से क्या होता है जो सामने आया है सच वो तो गौताम अडानी भी कह रहा था हमने कुछ नहीं किया देश के लोगों का साड़े आठ लाग करणों पर डूब गया मारिसेस में फरजी सेल कमपनिया बनाई गई गौताम अडानी ने अडानी कमपनियों के सेयर वैलू बढ़ाने के लिए वो शेयर खरीदे उसमें पैसे लगाए ओवर वैलू हो गई तो आम जो छोटे इंवेस्टर है उन्होंने उसको खरीदा बड़े दामों पे उनका पैसा डूबा जब उसकी मार्केट वैलू कम होई तो तो यह पूरा मामला है उनके कहने से कुछ नहीं होता अब पूरी सच सामने आ चुकी है देखे ऐसा है कि उपराज जिपाल के पास 24 घंटे सिर्फ एक काम पे लगाया गया है आम आदनी पार्टी के नेताओं को बदनाम करो आम आदनी पार्टी के खिलाफ कोई न कोई केस बनाओ जूंती खबरे मीडिया में ब्लांट करो कभी केजरी वाल के स्वास्त से जुड़ी कभी कुछ कभी कुछ बीमारी का मजा कुड़ा हो इनी सब कामों में उपराज जेपाल महोदे का समय जा रहा है उनको अपने समवैधानिक दाइत्तियों का नजमान नहीं करना है इसलिए वो अपना काम कर रहे है हम अपना काम कर रहे है